C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। आइए सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का सातवां सबक।
ख्वाजा गुलामुस्सय्यिदैन सफ़ा नंबर सत्तर। तारुफ़ मुसन्निफ़ ख्वाजा गुलामुस्सय्यिदैन उन्नीस सौ चार ईस्वी से उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी तक। ख्वाजा गुलामुस्सय्यिदैन हरियाणा के तारीख़ी कस्बे पानीपत में पैदा हुए। उनके वालिद ख्वाजा गुलामुस्सक़लैन अलीगढ़ कॉलेज के नामवर तालिब इल्म थे और वालिदा मुश्ताक फ़ातिमा हाली की पोती थीं। गुलामुस्सय्यिदैन की इब्तिदाई और सानवी तालीम पानीपत में हुई। कॉलेज की तालीम के लिए वो अलीगढ़ गए, जहाँ उन्होंने बीए और बीएड किया और फिर आला तालीम के लिए इंग्लिस्तान गए। वहाँ से आकर अलीगढ़ टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज में लेक्चरर हुए और फिर प्रिंसिपल हो गए। ख्वाजा गुलामुस्सय्यिदैन माहिर तालीम थे। उन्होंने आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद हिंदुस्तान में तालीमी उमूर के सिलसिले में कई मकामात पर मुख्तलिफ़ हैसियतों से काम किया। उन्होंने गांधी जी की अमली तालीम से मुताल्लिक़ डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन के साथ ख़ाका तैयार किया। गुलामुस्सय्यिदैन को उर्दू ज़बान और अदब से भी बहुत दिलचस्पी थी। उन्होंने उर्दू में तालीम और अदब से मुताल्लिक़ कई किताबें लिखी हैं। उनकी मशहूर किताब आंधी में चिराग है, जिस पर उन्हें साहित्य अकादमी का इनाम भी मिला। हुकूमत हिंद ने उनकी तालीमी खिदमात पर उन्हें पद्म भूषण के खिताब से नवाजा। उन्हें दुनिया के सात माहिरीन तालीम में शुमार किया जाता था। ख्वाजा गुलामुस्सय्यिदैन की नस्र निहायत सादा लेकिन पुरज़ोर और मुअस्सर होती है। वो अपनी बात को बयान करने के लिए छोटे छोटे अल्फाज से वो काम लेते हैं जो बहुत से लोग बड़े बड़े अल्फाज से भी नहीं ले सकते। सफ़ा नंबर इकहत्तर, जीने का सलीका। मुसन्निफ़ ख्वाजा गुलामुस्सय्यिदैन।
मैं ऐसे मशाहीर की सोहबत में बैठा हूँ जिनकी गुफ्तगू में वो लोच, दिलावेजी और सलीका होता था कि वहाँ से उठने को दिल ना चाहे। मसलन सर तेज बहादुर सप्रू, सरोजनी नायडू, मौलाना आज़ाद, सैयद राज मसूद, डॉक्टर इकबाल, डॉक्टर जाकिर हुसैन, यानी ये कैफियत के वो कहें और सुना करे कोई। इस कशिश की वजह महज ये न थी कि वो ज़बान पर कुदरत रखते थे या रखते हैं, बल्कि उनका दिमाग रोशन और मुरत्तब था। उन्हें दरअसल कुछ कहना होता था। उनकी सीरत उनके तजुर्बों से मालामाल थी। वो अपने सुनने वालों में दिलचस्पी रखते थे। उन्हें अपनी ज़िंदगी और तजुर्बों में शरीक करना चाहते थे और जमहूरियत के उस ज़माने में जब ज़बान से तरगीब और तबादला ख़याल का ज़्यादा से ज़्यादा काम लिया जाता है। अच्छी गुफ्तगू न सिर्फ़ एक समाजी हुनर है, बल्कि एक सियासी हथियार भी है, जिसका सही इस्तेमाल सीखना ज़रूरी है। अच्छे लोगों और अच्छी किताबों की सोहबत के अलावा तीसरी चीज़ जो अच्छी ज़िंदगी की बुनियाद है, वो काम है। इससे मुतालिक हमारे सदर मोहतरम डॉक्टर जाकिर हुसैन ने अपने एक खुतबे में लिखा है, काम बेमकसद नहीं होता। काम कुछ करके वक्त काट देने का नाम नहीं। काम खाली दिल्लगी नहीं, काम खेल नहीं, काम काम है, बामकसद मेहनत है। काम दुश्मन की तरह आप अपना मुहासबा करता है और इसमें जो पूरा उतरता है तो वो खुशी देता है जो और कहीं नहीं मिलती। काम रियाजत है, काम इबादत है। वाकया ये है कि इंसान की शख्सियत उस वक्त तक किसी हसीन सांचे में नहीं ढल सकती जब तक उसके दिल में इस अंदाज से काम करने की लगन पैदा ना हो। हकीर से हकीर काम में माने और लुत्फ पैदा हो सकता है। बशर्ते के काम करने वाला उसका रिश्ता बड़े मकसद के साथ कायम करे।
सफ़ा नंबर बहत्तर।
दो मजदूर एक पहाड़ पर पत्थर तोड़ रहे थे। एक रहगीर ने पहले से पूछा, तुम क्या कर रहे हो भाई? उसने जलकर जवाब दिया, अरे देखते नहीं हो, अपनी किस्मत के लिखे पत्थर फोड़ रहा हूँ। जरा और आगे बढ़कर उसने दूसरे मजदूर से भी यही सवाल किया तो उसने बहुत फख्र और खुशी के साथ जवाब दिया, <laughs> मैं एक गिरजा की तामीर कर रहा हूँ। देखा आपने, पत्थर वही थे, लेकिन एक मजदूर उनसे अपनी किस्मत फोड़ रहा था और दूसरा एक इबादत गाह बनाने का ख्वाब देख रहा था।
हमारे मुल्क में ना सिर्फ़ तलबा बल्कि सब लोगों को काम करने के सही आदाब सिखाने की ज़रूरत है। किसी काम को सरसरी अंदाज में करना गोया सर से एक नागवार बोझ उतारना है। ना इसमें खुशी तलाश करना, ना पाना, ना इस हसीन तकमील में फ़ख्र महसूस करना, ना इसके ज़रिए अपनी दुनिया को समझना और अपने हम जिनसों के दुख सुख में शरीक होना। ये सब ना तो ज़हनी दयानत का तकाजा है, ना इखलाक का। ज़िंदगी खुदा का एक अनमोल अतिया है और वो तमाम सलाहियतें और हुनरमंदियाँ और जौहर जो इसके साथ कुदरत हमारे कासे में डालती है, उनकी कीमत इंसान सिर्फ़ काम के ज़रिए और काम के सिक्के में अदा कर सकता है। जो शख्स इस कीमत को खुशदिली और ईमानदारी के साथ अदा नहीं करता, उसकी हैसियत मेरे नज़दीक एक चोर की है। वो खुद का चोर है, समाज का चोर और खुदा का चोर है। लेकिन जीने का सलीका सिर्फ़ बड़े बड़े उसूलों की पाबंदी पर ही मुनहसर नहीं, इसमें बहुत सी छोटी चीज़ें भी हैं। एक मामूली इंसान की ज़िंदगी का हर लम्हा ऐसी सतह पर बसर नहीं होता जहाँ हर कदम पर मंसूर की तरह अनल हक कहने की ज़रूरत है। इसमें इससे भी ज़्यादा अहमियत है। ऐसी बज़ाहिर मामूली सिफात की जो इंसानी रिश्तों में खुशगवारी पैदा करती हैं। ये कौन सी सिफात हैं? आपस के मेलजोल में दोस्ती और मेहरबानी, मामलात में इंसाफ, सच्चाई और भरोसा, मिलजुल कर काम करना, दूसरों के हुकूक की पासदारी और उनकी राय का एहतराम, खुश मिजाजी और ज़राफत और ख्वामखां की दिल शिकनी और बदगोई से परहेज। मेरा ख्याल है कि हमारे आए दिन की ज़िंदगी में बहुत से नफ्सियाती दुख और महरूमियाँ इस वजह से पैदा होती हैं कि हम अपने दोस्तों, अजीज़ों और हम जिनसों से मेहरबानी, फैयाजी और हमदर्दी का सलूक नहीं करते।
सफ़ा नंबर तिहत्तर।
इनके बारे में दूसरे लोगों के सामने गैर ज़िम्मेदारी के साथ ऐसी बातचीत करते हैं जिससे उनकी नेक नामी पर बुरा असर पड़ता है। या महज तफरीहन और गर्मी महफिल की खातिर ऐसी गुफ्तगू में शामिल हो जाते हैं। दूसरों की बुराई को बगैर जाँच पड़ताल के आसानी से मान लेते हैं।
उनको शुबा का फ़ायदा भी नहीं देते, बल्कि ये जानते हुए भी कि वो बेकसूर हैं। हम जरात से काम लेकर उनके हक में कलमे खैर नहीं कहते। लेकिन दरअसल लोगों के बारे में हुस्न ज़न रखना और उनकी अच्छी बातों की तलाश और कद्र करना इससे कहीं बेहतर है कि हम उनकी तरफ़ से बदज़न रहें और उनकी ऐब जोई करते रहें। ये सही है कि बाज़ दफ़ा इंसान हर किसी को शरीफ और काबिल एतमाद समझकर नुकसान उठाता है, लेकिन अखलाकी और समाजी एतबार से ये नुकसान बहुत कम है और उसके मुकाबले में दिल तंगी, बदबीनी और शुबे की जहनीत सरासर घाटे का सौदा है। जो शख्स इस किस्म की तबीयत और दिलो दिमाग रखता है, वो उम्र भर के लिए एक रोग खरीद लेता है। ना खुद खुश रह सकता है, ना दूसरों को खुश रखता है। बरखिलाफ इसके खुश मिजाजी रोज़मर्रा की ज़िंदगी और रिश्तों में लुत्फ और शीरीनी पैदा करती है और सही किस्म की ज़राफ़त बहुत सी नागवारियों का इलाज है। वो ज़राफ़त जिसका मकसद दिल दुखाना ना हो, जो दिल सोजी और हमदर्दी के साथ हिमाकतों पर तंज करे, लेकिन किसी की ज़ाती तहकीर ना करे, जो दूसरों से ज़्यादा खुद अपनी हिमाकतों का खाका उड़ाए और अपने बारे में दूसरों की ज़राफ़त को झेल सके। जो शख्स खुद को बहुत अहम समझता है, अपनी शान में गुस्ताखी नहीं कर सकता।
सफ़ा नंबर चौहत्तर।
अपने को तनकीस से बुलंद और दूसरे को अपने से कमतर जानता है, जिसकी तबीयत में ज़ब्त नहीं, जिसका मिजाज आसानी से भड़क उठता है, जो अपनी दौलत या ख़ानदान या मनसब को ना भूल सके, खुद भी उनसे मरूब रहे और दूसरों पर भी उनका रुआब डालना चाहे। वो जीने के सलीके से बिल्कुल ना आशना है। अगर हमारी तालीम खुद पसंदी और खुद परस्ती के उन बुतों को ना तोड़े और लोगों को खुद परस्ती के साथ एहतसाब करना और दूसरों के साथ समझदारी और नरमी के साथ पेश आना ना सिखाए तो वो ज़िंदगी के लिए तैयार नहीं कर सकती। ये इनकिसार और ख़ुद शनासी की सिफत भी ज़िंदगी के गोनागून नक्शे में एक लतीफ़ रंग भरती है। बात सिर्फ़ इतनी ही नहीं कि अखलाकी एतबार से एक खुला दिल, एक फैयाज तबीयत तंगदिली से बेहतर है, बल्कि दूसरे लोग जो सुलूक हमसे करते हैं, वो कभी बड़ी हद तक इस सुलूक पर मुनहसर है जो हम उनके साथ करते हैं।
अगर हम उनके साथ दोस्ती, नेक नियति और भरोसे के साथ पेश आएँ, तो तवक्को हो सकती है कि उनका रवैया भी हमारे साथ दोस्ताना हो। लेकिन ये भी मुमकिन है कि एक शख्स जो मेरे साथ अच्छा सलूक करता है, वो दूसरों के साथ बदसलूकी करे। अगर वो उसके साथ शराफत से पेश ना आए, यानी लोग सिर्फ़ सफ़ेद और सियाह रंग में रंगे नहीं होते कि सबके साथ अच्छे साबित होंगे या बुरे। दरअसल दूसरों की फितरत की खूबियों को उजागर करना एक हद तक खुद हमारे इख्तियार में है। साथ ही ये भी याद रहे कि एक तरफ़ नेकी करने में बड़ी बरकत है। ख्वाह लोग इस बात को माने या ना माने, नेकी में ये सलाहियत है कि वो अक्सर बदी के हथियार रखवा लेती है। अगर हम में इतनी अखलाकी जराइत है कि जिस बात को नेक और सच समझते हैं, वही करें और उसकी ज़्यादा फ़िक्र ना करें कि दूसरे क्या करते हैं तो हम धीरे धीरे अपने मुखालिफों के दिल को जीत सकते हैं। नेकी भी बदी की तरह मुतद्दी है, इसका असर दूर दूर तक फैलता है। अगर हम रोज़मर्रा के छोटे छोटे कामों में छोटी छोटी बातों में नेकी और सच्चाई से काम लें तो वो आहिस्ता आहिस्ता हमारी सारी ज़िंदगी के कारोबार में राह पा जाती है। और जब कभी कोई ऐसी नाजुक सूरत हाल पेश आती है, जहाँ हमें खैर शर की अज़ली जंग में हिस्सा लेना पड़ता है और अपनी तकदीर को बनाने या बिगाड़ने वाले फैसले करने हों तो उम्र भर की ये आदतें और रुझान हमारे काम आते हैं। इस तरह ज़िंदगी के छोटे और बड़े कामों में एक नफ्सियाती रिश्ता कायम हो जाता है और बकौल पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारी दुनिया एक मस्जिद बन जाती है, जहाँ इंसान हर काम उस अंदाज में करता है, गोया वो अपने बनाने वाले के सामने खड़ा इबादत कर रहा है। बहुत मुश्किल है ऐसी कैफियत पैदा करना अपने दिलो दिमाग में, लेकिन ये सब मजहबों की मुश्तरक तालीम है और बहुत से मर्दाने खुदा ने, बल्कि बहुत से नेक और गुमनाम लोगों ने भी इस शान के साथ ज़िंदगी गुजारी है। और फिर कैसी कुव्वत पैदा हो जाती है ऐसे लोगों में कि मौत भी उन्हें जेर नहीं कर सकती। एक नज़र से देखिए तो इंसान की ज़िंदगी एक टिमटिमाते चिराग की तरह है, जो चंद लम्हों के लिए रोशन होता है और फिर मौत की एक हल्की सी फूंक उसे बुझा देती है।
लेकिन जब कोई इंसान अपनी ज़िंदगी को बड़े मकासद के साथ वाबस्ता कर लेता है और उनकी कदरों का हामिल बन जाता है और उन्हें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बरतता है तो कोई आंधी उस चिराग को नहीं बुझा सकती। मौत उसके जिस्म को फना कर देती है, लेकिन उसके दिमाग की जो लानी, उसके दिल का गुदाज, उसकी रूह की बुलंदी और उसके मकसद की ताबानी कायम रहती है और थके मांदे रास्ते से भटके मुसाफिरों की हिम्मत बढ़ाती है। इस किस्म के चिराग जलाना हर इंसान का फ़र्ज़ है और चिराग का कमाल ये है कि ख्वाह कितना ही छोटा हो, सारी दुनिया का अंधेरा भी उसे नहीं बुझा सकता। लेकिन इंसान की शख्सियत को सिर्फ़ फ़िक्र की रोशनी और काम की तपस्या ही ताजमहल नहीं बनाती, उसको जज्बात की दौलत भी मिली है, जिनकी सही तरबियत के बगैर इसकी तकमील मुमकिन नहीं है। इस मकसद के लिए उसकी हुस्न शनासी और हुस्न आफरीनी की सलाहियतों को उजागर करना और इसमें ज़ौक़ जमाल की शमा जलाना ज़रूरी है। खूबसूरती से लुत्फ़ उठाने की सलाहियत कुदरत की एक अनमोल देन है, जो ज़िंदगी में मसर्रत का रंग भरती है और इसको तरह तरह से मालामाल करती है। ख्वाह वो खूबसूरती आलम फ़ितरत में पाई जाए या इंसानों के खदोखाल में, या इल्म और हक की तलाश में, या आर्ट और दस्तकारी की तख्लीक में।
सफ़ा नंबर पिछहत्तर। मश्क। लफ्ज़ मानी। मशाहीर।
मशहूर की जमा यानी मशहूर लोग।
दिल आवेज़ी।
दिल को खींचने की सिफत।
मुहासबा करना।
हिसाब करना, जायजा लेना।
रियाज़त।
मेहनत, जद्दोजहद।
कासा।
थैली।
हकीर।
बेवक़त।
तकमील।
मुकम्मल करना, मुकम्मल होना।
अतिया।
बख्शिश, इनाम।
मंसूर।
एक मशहूर सूफी जिन्हें उनके ख़यालात की वजह से सज़ाए मौत दी गई थी।
अनल हक,
मैं मुतलक हक हूँ, यानी मैं खुदा हूँ।
बदगोई,
बुरा कहना,
कलमा खैर,
अच्छी बात।
हुस्न ज़न,
नेक ख्याल, अच्छा ख्याल।
एतमाद,
यकीन,
तहक़ीर,
किसी को हिकारत की नज़र से देखना, कमतर ठहराना।
मनसब,
ओहदा,
गूनागूं,
किस्म किस्म के।
उजागर करना,
रोशन करना, ज़ाहिर करना।
मुताद्दी,
कोई चीज़, मसलन बीमारी जो छूत से लगती हो।
अज़ल।
हमेश की।
सफ़ा नंबर छिहत्तर। गौर करने की बात।
जीने का सलीका ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन का बहुत अच्छा मजमून है। इसमें मुसन्निफ़ ने सही मानों में ज़िंदगी गुजारने का ढंग सिखाया है। उनके नज़दीक ज़िंदगी गुजारने के लिए जहाँ अच्छे लोगों की सोहबत की ज़रूरत होती है, वहाँ काम करना भी अच्छी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है।
दुनिया में जितने भी बड़े लोग गुजरे हैं, अगर आप उनकी ज़िंदगी के हालात पढ़ें तो आपको मालूम होगा कि हर बड़े इंसान के पीछे उसके अच्छे काम हैं, जिन्होंने उसके नाम को ज़िंदा रखा है। लेकिन बड़ा आदमी बनने के लिए इंसान को बहुत सी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। सफ़ा नंबर अठहत्तर। अमली काम।
चिराग का कमाल ये है कि ख्वाह कितना ही छोटा हो, सारी दुनिया का अंधेरा उसे नहीं बुझा सकता। इसी तरह के चंद जुमले जो आपको अच्छे लगे हों, उन्हें अपनी कॉपी में लिखिए और ज़बानी याद कीजिए।
इस मजमून में एक जगह दो लफ्ज़ आए हैं, बामकसद और बेमकसद। इन अल्फाज में सिर्फ बे और बा के इस्तेमाल से लफ्ज़ के मानी ही बदल गए हैं, यानी बामकसद जिसका कोई मकसद हो और बेमकसद जिसका कोई मकसद ना हो। आप भी ऐसे चंद अल्फाज लिखिए जिनमें बे और बा का इस्तेमाल किया गया हो।
मुसन्निफ़ अपनी बात में ज़ोर और असर पैदा करने के लिए कभी-कभी तारीख़ी वाक़यात की तरफ़ इशारा करता है। इस मजमून में भी मुसन्निफ़ ने एक सूफ़ी हज़रत मंसूर हलाज की तरफ़ इशारा किया है। उन्होंने एक ख़ास कैफियत में अनल हक कह दिया था। लोगों ने यह समझा कि वो खुदाई का दावा कर रहे हैं, जिसकी वजह से बादशाह वक्त ने उन्हें सजाए मौत दी थी। इसी के मद्देनज़र आप मुंदरजा ज़ील तारीख़ी इशारात के बारे में अपने उस्ताद से पूछ कर लिखिए। कारून का ख़जाना, नमरूद की खुदाई, हुस्न यूसुफ।
नीचे लिखे हुए अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तकमील, अतिया, मनसब, एतमाद। सफ़ा नंबर सतहत्तर। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक,
डॉक्टर जाकिर हुसैन ने काम की क्या अहमियत बताई है?
सवाल नंबर दो,
दिल तंगी, बदनीयती और शुबे की जहनीत किस तरह घाटे का सौदा है?
सवाल नंबर तीन,
मुसन्निफ़ की नज़र में कैसे लोग जीने के सलीक़े से ना आशना हैं?
सवाल नंबर चार,
अच्छी गुफ्तगू के ज़रिए हम किस तरह कामयाबी हासिल कर सकते हैं?
सवाल नंबर पाँच।
मुसन्निफ़ ने इस मजमून में क्या समझाने की कोशिश की है, मुख्तसर लिखिए।
इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का सातवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक आठ आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.